Pubg Mobile iOS and iPad Facebook login problem. Hello guys, welcome to back my YouTube channel another video. So guys, क्या आप लोगों के भी आपका जो iPhone डिवाइस है या फिर आपका एंड्रॉइड डिवाइस है, इन दोनों के ऊपर जैसे आप लोग जो अपने यहाँ पे BGMI या फिर pubg mobile को यहाँ पे ओपन कर रहे हैं अपने मोबाइल फोन के ऊपर, तो गाइस क्या आप लोगों को भी यहाँ पे कुछ इस तरह का एरर देखने को मिल रहा है, app not active, this app is not accessible right now and the app developer is aware of the issues. अगर आप लोगों को भी सेम यही एरर यहाँ पे देखने को मिल रहा है तो आप लोग बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर आए हैं एंड मैं आप लोगों को इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि आप लोग इस वाले एरर को जो है किस प्रकार से यहाँ पे परमानेंटली फिक्स कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं मेरा जो pubg mobile है यहाँ पे इजिली मेरे iPhone डिवाइस के ऊपर यहाँ पे लॉगिन हो रहा है, यहाँ पे लोडिंग मेरे को देखने को मिल रही है। तो अगर आप लोगों को ये एरर देखने को मिल रहा है तो आप लोगों को इसको कैसे फिक्स करना है, तो चलिए गाइस वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड आप लोगों को फुल डिटेल एंड मेथड के साथ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको जो मैं ट्रिक एंड मेथड बताने वाला हूं उसको यूज करने के बाद आपकी जो app not active, this app is accessibility right now वाली प्रॉब्लम जो यहाँ पे परमानेंटली फिक्स हो जाती है तो आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर लेना है, क्योंकि मैं इस तरह के वीडियो रिलेटेड कंटेंट आप लोगों के लिए अपने यूट्यूब चैनल पर लेके आता रहता हूँ।
स्टार्ट में बताते हैं।
सो गाइस अब बात करते हैं कि हमारा जो pubg mobile है हमारे iPhone डिवाइस के ऊपर आपके पास X seven eight nine ten कोई सा भी आपका जो iPhone डिवाइस है उसके ऊपर जैसे आप लोग अपने pubg mobile को यहाँ पे ओपन करें एंड ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पे लॉग इन विद फेसबुक कर रहे हैं एंड यहाँ पे मैं जैसे यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ तो गाइस मेरे को यहाँ पे एकदम से ये वाला एरर देखने को मिल रहा है। अगर आप लोगों को भी सेम यही एरर देखने को मिला, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, मेरे दोनों मोबाइल डिवाइस के ऊपर जो है मेरे को कुछ इस तरह का यहाँ पे एरर देखने को मिल रहा है, App not active. अगर आप लोगों को सेम आपके iPhone डिवाइस के ऊपर यही एरर देखने को मिल रहा है जो मेरे को यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो इसको आप लोगों को फिक्स कैसे करना है, तो इसको फिक्स आउट करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को सबसे पहले तो आप लोगों को अपने यहाँ पे ऐप स्टोर के ऊपर आना है एंड यहाँ पे आने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है जिसका नाम है DNS चेंजर। तो आप लोगों को DNS चेंजर मोबाइल को यहाँ पे एप्लीकेशन को यहाँ पे अपने iPhone डिवाइस के ऊपर यहाँ पे डाउनलोड करना है। जैसे आप लोग यहाँ पे DNS चेंजर लिख के सर्च करेंगे तो आप लोगों के सामने यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा एंड यहाँ पे आपको DNS चेंजर्स जो है यहाँ पे देखने को मिला होगा। आपको इसको अपने मोबाइल फोन के ऊपर, अपने एंड्रॉइड डिवाइस के ऊपर या फिर अपने iPhone डिवाइस के ऊपर इसको यहाँ पे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद फिर आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को बैक आना है एंड यहाँ पे आने के बाद गाइस अब आप लोगों को जो मैं DNS कोड आपको प्रोवाइड कराऊंगा, आप लोगों को DNS कोड को जो है अपनी इस एप्लीकेशन के ऊपर यहाँ पे यूज करना है। तो जैसे आप लोग इसको DNS चेंजर को अपने मोबाइल फोन के ऊपर अपने ऐप स्टोर द्वारा यहाँ पे डाउनलोड करने के बाद अपने आईपैड या फिर iPhone डिवाइस के ऊपर यहाँ पे ओपन करेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे DNS का जो ऑप्शन है यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है कुछ इस तरह से इंटरफेस यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब आपको इसके अंदर DNS कोड लगाना है तो आपको DNS कोड में यहाँ पे प्रोवाइड कराऊंगा, आप लोगों को यहाँ पे आना है अपने क्रोम ब्राउजर के ऊपर एंड यहाँ पे आप लोगों को soyab ytr लिख के सर्च करना है। जैसे आप लोग soyab ytr लिख के सर्च करेंगे तो आप लोगों के सामने कुछ इस तरह से यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको टॉप पे ही मेरी जो वेबसाइट है वो यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, आपको इस पे क्लिक आउट कर देना है। क्लिक आउट करने के बाद आप लोग जिसके अंदर यहाँ पे एंटर हो जाएंगे। आप लोग जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप लोग को एंटर हो जाना है। एंटर होने के बाद अब आप लोगों को यहाँ पे थ्री डॉट देखने को मिलता है, आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे अप्रूव वाला ऑप्शन जो आपको देखने को मिल रहा होगा इस पर क्लिक कर देना है। इतना सब करने के बाद गाइस अब आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को यहाँ पे सर्च बार वाला जो आइकन देखने को मिला है इस पे क्लिक कर लेना है एंड यहाँ पे आप लोगों को ड्रीम लिख के सर्च करना है। जैसे आप लोग ड्रीम लिख के सर्च करेंगे एंड यहाँ पे आपको एक पोस्ट देखने को मिलेगा स्टार्टिंग वाला, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब आप लोगों को स्क्रॉल करते हुए नीचे की साइड आना है। जैसे आप लोग यहाँ पे नीचे की साइड स्क्रॉल करते हुए आएंगे तो आप लोगों को जो यहाँ पे एक डीएनएस कोड देखने को मिलेगा। आप लोग थोड़ा स्क्रॉल करते हुए नीचे की साइड आएंगे तो आपको रेड कलर का डीएनएस कोड देखने को मिलेगा। आप लोगों को इसको यहाँ से पूरा का पूरा यहाँ पे जो है आपका डीएनएस कोड जो है यहाँ पे इसको आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद अब आप लोगों को क्या करना है, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद गाइस अब आप लोगों को अपने डीएनएस कोड को यहाँ से कॉपी कर लेना है एंड यहाँ से कॉपी करने के बाद आपको अपने डीएनएस चेंजर के ऊपर आना है एंड यहाँ पे आप लोगों को जो डीएनएस कोड मैंने आपको दिया है उसको यहाँ पे लाना है, ऊपर वाले के अंदर डाल को इसको सेट कर देना है। सेट करने के बाद फिर आप लोगों को यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है एंड आपको मे बी लेटर कर देना है। एंड आप लोग जैसे यहाँ पे डीएनएस कोड को डाल के इस एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फोन के ऊपर दोबारा से ओपन करोगे तो आप लोगों का जो डीएनएस कोड है आपके मोबाइल फोन के ऊपर यहाँ पे एक्टिवेट हो जाता है। एंड आप लोग जैसे यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो ये आप लोगों के मोबाइल फोन के ऊपर यहाँ पे कनेक्टिंग होना स्टार्ट हो जाता है। तो इस तरह से आप लोगों को डीएन, जो डीएनएस कोड मैंने आपको दिया है उसको आप लोगों को लेके आना है एंड आपका जो कनेक्शन सक्सेस हो जाएगा। एंड उसके बाद आप लोगों को अपना pubg mobile का जो है यहाँ पे दोबारा से यहाँ पे ओपन करके ट्राई देखना है। तो देखते हैं हमारा जो pubg mobile है यहाँ पे ओपन होता है या नहीं हमारे फोन डिवाइस के ऊपर। सो गाइस मैंने आप लोगों को जो ट्रिक बताई इसको आपको यूज करके देख लेना है। अगर आपका आईफोन के ऊपर आपका pubg mobile ओपन हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना गाइस आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा। तो आप लोगों को जो ट्रिक मैंने बताई उसको एक बार आप लोग यूज करके देख लेना। तो चलिए इस वीडियो में इतना था गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन कॉल पे प्रेस कर देना एंड वीडियो को गाइस आप लोग हेट मत दिखाना, क्योंकि मैंने आप लोगों को जो ट्रिक बताई है उससे शायद ही आप लोगों का ओपन हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप लोगों को यहाँ पे वेट ही करना पड़ेगा।